फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ YouTube shorts affiliate marketing की ब्रांड न्यू स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूं। दोस्तों, यह स्ट्रेटजी बिल्कुल ही अलग होने वाली है। पूरे YouTube के अंदर आपको इस टाइप की वीडियो नहीं मिलेगी। आपने YouTube के ऊपर बहुत सारी वीडियोस देखी है जिसके अंदर सिखाया जाता है किस प्रकार से नीच फाइंड करे, किस प्रकार से प्रोग्राम को सेलेक्ट करे, फिर वीडियो बनाए, फिर YouTube shorts के ऊपर अपलोड कर दे। कोई भी आपको यह नहीं बताता है कि आपको YouTube shorts के ऊपर एक्चुअली कैसे वर्क करना है ताकि आपको आपकी फर्स्ट सेल मिल जाए। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर ना ही मैं आपको यह बताने वाला हूं आपको कैसे वीडियो अपलोड करनी है, किस तरीके से प्रोग्राम को ज्वाइन करना है। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ प्योर स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूं जिसको मैं अप्लाई करता हूं, जिससे मैं सेल जनरेट करता हूं। उस स्ट्रेटजी को मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपको स्ट्रेटजी को अप्लाई करना है ताकि आप अपनी फर्स्ट सेल जनरेट कर पाए। तो गाइस, अगर आप इस स्ट्रेटजी को सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। इस वीडियो के अंदर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। इस वीडियो के अंदर ओनली आपको वह स्ट्रेटजी मैं बताने वाला हूं जिसके माध्यम से आप सेल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्ट्रेटजी के ऊपर वर्क करने के लिए आपके पास एक चीज का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, वो है अमेज़न के ऊपर आपका एफिलिएट अकाउंट होना चाहिए। अगर आपने अभी तक अमेज़न के ऊपर अपना एफिलिएट अकाउंट नहीं बनाया है तो पहले आपको अमेज़न के ऊपर अपना एफिलिएट अकाउंट बना लेना है। एफिलिएट अकाउंट बनाने के बाद कैसे स्ट्रेटजी के ऊपर वर्क करना है उसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूं। तो गाइस, इस समय हो क्या रहा है, इस समय अमेज़न के ऊपर सेल चल रही है। सेल का नाम क्या है? Great Indian festival sale. अब आपको करना क्या है, इस सेल में क्या होता है, आपको बहुत सारे डिस्काउंट्स मिलते हैं। जैसे कि आपको एलेक्सा टीवी के ऊपर 50% का डिस्काउंट मिल रहा है, टीवी एंड अप्लायंसेस के ऊपर 65% का डिस्काउंट मिल रहा है, होम एंड किचन के ऊपर 70% का डिस्काउंट मिल रहा है। उसी प्रकार आपको फोन्स के ऊपर भी क्या मिलेंगे, अच्छे खासे डिस्काउंट मिलेंगे, है ना। अब देखो कैसे ये स्ट्रेटजी वर्क करेगा, उसका मैं आपको फ्रेमवर्क समझाता हूं। तो गाइस, सपोज करो आपने डिसाइड किया है कि मैं जून के अंदर एक फोन लूंगा, मतलब जून में आपने डिसाइड किया है कि मुझे एक फोन लेना है, तो क्या आप जून में उस फोन को ले लोगे? नहीं लोगे, क्योंकि उस दौरान क्या होगा, उस फोन का प्राइस काफी ज्यादा होगा। तो हम क्या करेंगे, वेट करेंगे किसी सेल के आने का, लाइक 15 अगस्त की सेल, दिवाली की सेल, 26 जनवरी की सेल या न्यू ईयर की सेल, क्योंकि उस दौरान क्या होता है, सभी फोन्स के दाम हो गए या किसी भी प्रकार का अप्लायंसेस हो गया, उसके दाम क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं। तो बंदा क्या करता है, जैसे सेल आती है तो उस दौरान क्या करता है, बार बार अमेज़न के ऊपर आता है और यह चेक करता है कि ये क्या उस फोन का प्राइस डाउन हुआ। जैसे उस फोन का प्राइस डाउन होता है वो उस प्रोडक्ट को परचेज कर लेता है। तो हमें क्या करना है, इसी चीज का यूज करना है। हम क्या करेंगे, पहले क्या करेंगे, 10 ऐसे फोन चूज कर लेंगे जो मार्केट के अंदर काफी बूम पे चल रहे हैं, जिनको सभी व्यक्ति खरीदना चाहते हैं। तो आपने क्या कर लिया, 10 फोन को चूज कर लिया है। अब आपको क्या करना है, जैसे सेल स्टार्ट होगी, जैसे इस दौरान सेल स्टार्ट हुई है, आपको क्या करना है, इन 10 फोन के ऊपर रोजाना नजर रखनी है कि कब इस फोन का प्राइस डाउन हो रहा है। जैसे इस फोन का प्राइस डाउन होगा, आपको क्या करना है, इसके ऊपर एक वीडियो बना देनी है। फ्रेंड्स, अब वीडियो बनाते समय आपको किन किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना है, अब वह बात आप समझ लो। तो गाइस, सबसे पहले आपको वीडियो कैसे बनानी है, तो गाइस वीडियो बनाने के आपके पास दो प्रोसेस हैं। या तो आप फेस कैम कर सकते हैं, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, अमेज़न की ऐप को ओपन कर लेना, वहां पर आपको इस वाले फोन के सभी लुक्स मिल जाएंगे। साइड का लुक मिल जाएगा, फ्रंट लुक मिल जाएगा, टॉप, बॉटम, हर टाइप के लुक मिल जाएंगे। सबका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और उसके बाद उससे एक वीडियो को क्रिएट कर लेना है और उसके ऊपर अपना वॉइस ओवर कर देना है। तो ये हो गया आपका वीडियो बनाने का प्रोसेस। या तो आप फेस कैम कर लो, नहीं तो आप क्या करो, इन इमेजेस की मदद से वीडियो को क्रिएट कर लो। अब इसके ऊपर आपको बोलना क्या है उसका भी प्रोसेस आपको समझ लो। तो आपको बोलना यह है कि आज के दिन इस वाले फोन के ऊपर इतने परसेंट का आपको ऑफ मिल रहा है। अगर आपको इस डील को ग्रैब करना है जो कि कुछ सेकंड्स के अंदर खत्म हो रही है, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से जाके इस वाले फोन को परचेज कर लो। आपको ये वाली लाइन जरूर बोलनी है, कुछ सेकंड से कुछ मिनट के अंदर ये वाली डील खत्म होने वाली है। इस लाइन को आपको क्यों बोलना है वह भी मैं आपको बताता हूं। अगर आप यह नहीं बोलते हैं कि कुछ सेकंड से कुछ मिनट के अंदर ये वाली डील खत्म होने वाली है, तो बंदा क्या करेगा, आपकी वीडियो को लीव करेगा, अमेज़न के ऊपर जाएगा, प्रोडक्ट को सर्च करेगा, परचेज करेगा। तो आपको क्या करना है, उसको बांध के रखना है। बांधने का मतलब क्या है, कुछ सेकंड से कुछ मिनट में ये वाली डील खत्म होने वाली है। तब बंदे के दिमाग में ये वाली बात जाएगी कि अगर उसने इस वाली वीडियो को लीव किया और वो अमेज़न पे गया तो बहुत ज्यादा टाइम हो जाएगा। तो उस केस में वो क्या करेगा, आपके डिस्क्रिप्शन जाएगा और सीधा उस पर क्लिक करके फटाफट अमेज़न के ऊपर चला जाएगा, जो कि उसका टाइम बच जाएगा। जिससे क्या होगा, उसकी डील उसको वहीं की वहीं मिल जाएगी। अगर वो आपकी वीडियो को लीव करके फिर डील के ऊपर जाता है तो क्या पता वो डील खत्म हो जाए। तो ये क्या है, हुक लाइन बोलते हैं इसको। हम क्या बोलते हैं, हुक लाइन। हुक लाइन का मतलब क्या है, बंदे को अपनी वीडियो के ऊपर बांध के रखना, ठीक है। इस, इस चीज को आपको जरूर यूज करना है। उसके बाद आपको अपनी वीडियो की लेंथ रखनी है 20 सेकंड, वो की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप 20 सेकंड से ज्यादा की वीडियो लेंथ रखते हैं तो आपकी वीडियो वायरल बहुत कम होती है। तो अगर आप अपनी वीडियो को वायरल करवाना चाहते हैं तो लेंथ 20 सेकंड या 25 सेकंड के आसपास रखें। फ्रेंड्स, अब आपको मैं एक इंपॉर्टेंट टिप देने वाला हूं। इंपॉर्टेंट टिप क्या है, आपको अपनी उस YouTube shorts वीडियो के लिए थंबनेल भी बनाना है। थंबनेल क्यों बनाना है, क्योंकि YouTube क्या करता है, आपकी मैक्सिमम वीडियो को ब्राउज फीचर, सजेस्टेड वीडियोस और अदर फीचर के माध्यम से भी प्रमोट करता है। तो उस केस में क्या होता है, हमारे उन वीडियो के थंबनेल दिखाई देते हैं और थंबनेल क्या बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है आपकी वीडियो के ऊपर क्लिक करवाने का। अब क्लिक कैसे करवाना है, उसमें क्या क्या एलिमेंट आपको ध्यान रखना है, उसका मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस भी फोन को आप प्रमोट कर रहे हैं उस फोन की इमेज को आपको यहाँ पर लगा देना है, ताकि बंदा उस इमेज को देखकर उस फोन के बारे में समझ जाए। और उसके बाद आपको लिखना है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है टुडेज डील 60% ऑफ। आपको कुछ अट्रैक्टिव सी लाइन लिखनी है, जैसे आप लिख सकते हैं आज की डील के अंदर 60% का ऑफ मिल रहा है, आज की डेट लिख देना, आज इस डेट के ऊपर इतने परसेंट का ऑफ मिल रहा है, ठीक है, क्या नाम, क्लिक here यहां पर करो। कुछ इस प्रकार से आपको अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना है और उसके अंदर आज के दिन कितना परसेंट ऑफ मिल रहा है उस बात को आपको जरूर मेंशन करना है, क्योंकि अगर आप इस चीज को मेंशन करते हैं तो बंदा देखेगा भाई आज के दिन इस फोन के ऊपर इतना परसेंट ऑफ मिल रहा है, फटाक से आपकी वीडियो के ऊपर क्लिक करेगा, वीडियो को देखेगा, वहां पर आपकी हुक लाइन मिलेगी, उस हुक लाइन की वजह से वो आपके लिंक के ऊपर क्लिक करेगा और सीधा अमेज़न पर जाएगा और वहां से उस प्रोडक्ट को वो परचेज कर लेगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है थंबनेल का, तो थंबनेल जरूर बनाना है और जैसे बताया उसी तरीके से बनाएंगे तो काफी ज्यादा कन्वर्जेंस के चांस आपको मिल सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूं जो आप में से मैक्सिमम लोग मुझसे पूछेंगे। आप कहेंगे कि हमने आपके द्वारा मेथड को अप्लाई किया, हमने टॉप 10 फोन को भी खोज लिया, वीडियो भी बना ली, YouTube shorts के ऊपर अप्लाई भी कर दिया, परंतु क्या हमारे पास टारगेट ऑडियंस आएगी? तो गाइस इसका उत्तर है आपके पास टारगेट ऑडियंस आएगी। इसको मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं।
तो गाइस आप क्या करते हो, आप एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड वीडियोस को देखते हो, तो YouTube ऑटोमेटिकली आपको एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड चैनल्स और वीडियोस को सजेस्ट करता है। तो YouTube के पास क्या एक सजेशन फीचर का ऑप्शन होता है जिसके माध्यम से वो क्या करता है, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको वीडियो सजेस्ट करता है। फ्रेंड्स, आप जिस प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो उससे रिलेटेड भी YouTube के ऊपर ऑडियंस होगी। अब YouTube क्या करेगा, आपकी वीडियोस को सजेस्ट करना स्टार्ट करेगा। मैं ये नहीं कह रहा आपकी सारी वीडियो को सजेस्ट करेगा, परंतु आपकी अगर 10 वीडियो है उसमें से एक से दो वीडियो को उन ऑडियंस को सजेस्ट करना स्टार्ट करेगा, जिससे क्या होगा, अगर आपने अच्छा थंबनेल बनाया होगा तो डेफिनेटली उसके ऊपर क्लिक होगा और वहां से सेल होने के चांस बढ़ जाएंगे। परंतु गाइज यहां पर आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज के ऊपर ध्यान देना है। आपको उन चीजों को प्रमोट करना है जो इस समय मार्केट के अंदर सर्च के अंदर है या मार्केट के अंदर उनकी कुछ ना कुछ सर्च वॉल्यूम है। अगर आपने कुछ ऐसे प्रोडक्ट को प्रमोट कर दिया जिसके मार्केट के अंदर कोई वैल्यू ही नहीं है, उसको लोग सर्च ही नहीं करते हैं, तो आपको कभी भी आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज नहीं आएंगे। तो आपको उन प्रोडक्ट को प्रमोट करना है। लाइक आपको जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि अगर आप फोन को प्रमोट कर रहे हैं तो आपको वो 10 फोन सेलेक्ट करने हैं जो इस समय मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा बूम पे चल रहे हैं। अगर वो मार्केट के अंदर बूम पे चल रहे हैं, इसका मतलब क्या है, सभी लोग उनके बारे में सर्च करते हैं, ठीक है। तो इस बात का आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है, आपको वही प्रोडक्ट प्रमोट करना है जो इस समय मार्केट में बूम पे चल रहा है। अगर आप उस प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं तो डेफिनेटली आपको ये वाला मेथड वर्क करके देगा। तो गाइस अगर आपको आज की स्ट्रेटजी अच्छी लगी, आपको लगा आज की स्ट्रेटजी से आपको वैल्यू मिली है, तो प्लीज चैनल को शेयर व सब्सक्राइब करें, बस को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।